Hello friends, B C D Tech के इस भाग में आप सभी का स्वागत है। दोस्तों, एक इलेक्ट्रिकल केटल के अंदर क्या होता है, आइए देखते हैं। अगर आपने अभी तक B C D Tech को सब्सक्राइब नहीं किया तो अपने यूट्यूब ऐप पर सर्च करें B C D Tech और सब्सक्राइब करें हमारे चैनल को। और साथ ही में अगर आप इस घंटे को बजाओगे तो हमारी Video अपलोड होती सबसे पहले देख पाओगे। दोस्तों, यह है प्रेस्टीज की इलेक्ट्रिकल केटल, मॉडल है प्रॉस वन पॉइंट एट। देख लीजिए, कुछ इस टाइप के डिब्बे में आ रखी है। एलिगेंट डिजाइन है, ऑटोमेटिक कट ऑफ है, Concealed Element है। तो Concealed Element क्या होता है इसके बारे में आपको बाद में बताता हूँ। पावर इंडिकेटर भी मिल जाएगा और three sixty degree swivel base है। इस टाइप के फीचर्स आपको देखने को मिल जाएंगे। एक ईयर की वारंटी है, one point eight litre capacity है, स्मॉल अप्लाइंसेस में आता है ये आपका। और यहाँ पर आप एम आर पी देख सकते हो एक हज़ार पचानवे रुपये है, बट आप इसको यहाँ पर काफ़ी कम दामों में अमेजन या फ्लिपकार्ट से ले सकते हो। इंपोर्टर, कस्टमर केयर, सबका नंबर आपको यहाँ पर देखने को मिल जाएगा। तो फिलहाल ये है प्रेस्टीज का एक इलेक्ट्रिकल केटल। आइए इसकी Unboxing करते हैं। तो खोलते हैं डिब्बे को। तो आपको एक तो मिल जाएगा base, three sixty degree base बोल रहे हैं, एक तो ये मिल गया आपको, और साथ में मिल जाएगी इलेक्ट्रिकल केटल। और डिब्बे में कुछ नहीं है। आइए डिब्बे को साइड में रखते हैं, रैपिंग में डाल रखा है। तो ये है इलेक्ट्रिकल केटल, पंद्रह सौ वाट की है, आप देख लीजिए, कुछ इस टाइप का डिज़ाइन है। और ये है इसका बेस, चार्जिंग बेस, देख लीजिए। तो दोस्तों, अगर मैं इस केटल की बात करूं तो आप देख सकते हो कि केटल की लेआउट कुछ इस ऐसी है। यहाँ पर आपको ऑन ऑफ Switch मिल जाएगा। ये आपका यहाँ पर लिड है, टोटल स्टेनलेस स्टील की आपको देखने को मिल जाएगी। ये इसका माउथ हो गया। नीचे की साइड को आपको पावर इंडिकेटिंग लैंप मिल जाएगी और ये आपका यहाँ पर कनेक्टर है। दोस्तों, इसके अंदर आपको मिल जाएगा इसका मैनुअल। तो ये यूज़र मैनुअल भी है और साथ में आपको एक वारंटी कार्ड भी मिल जाएगा। तो देख लीजिए, कुछ इस टाइप का यहाँ पर मैनुअल दिया गया है। कोई ज़्यादा यहाँ पर आपको देखने को नहीं मिलेगा कैसे है, क्या इसकी लेआउट है, कितनी वाटेज खाता है। तो फिलहाल ये सब कुछ आपको इसके अंदर देखने को मिल जाएगा। क्या करना है क्या नहीं करना ये भी आपको देखने को मिल जाएगा। और ये है आपका यहाँ पर वारंटी कार्ड, देख लीजिए। तो फिलहाल ये है दोस्तों आपका यहाँ पर इलेक्ट्रिकल केटल। अगर आप इसके इलेक्ट्रॉनिक्स देखना चाहते हो तो आपको ये नीचे वाले तीन स्क्रूज दिख रहे होंगे, इसको निकालना होगा और साइड में ये वाला स्क्रू भी निकालना होगा। तो आइए इसको खोलते हैं। दोस्तों, मैंने बेस निकाल दिया है, प्लास्टिक का ही बेस है, बट थोड़ा सा ये सख्त है, मतलब कि थोड़ा टेम्परेचर ही झेल जाएगा। तो यहाँ पर आप इसकी पूरी इलेक्ट्रॉनिक्स देख सकते हो अगर आप देखना चाहो तो। ये है इसकी इलेक्ट्रॉनिक्स, एक इंडिकेटिंग लैंप है, नियॉन बल्ब है, देख लीजिए। और ये है इसका Thermostat, अगर आप यहाँ पर ध्यान से देखोगे तो ये है आपका Thermostat नीचे लगा हुआ है। और ये है हीटिंग एलिमेंट। तो ये है दोस्तों आपका कॉन्सील्ड हीटिंग एलिमेंट। कॉन्सील्ड का मतलब कि ये नहीं कि यहाँ पर कोई नया टाइप का या कोई हिडन मटेरियल यूज़ कर रहे हैं, यहाँ पर यूज़ कर रहे हैं आपका नाइक्रोम की वायर। बस यहाँ पर क्या है कि उस हीटर को इस मेटल फ्रेम के नीचे सील कर दिया गया है, इसलिए हम इसको बोलते हैं Concealed Element. तो इसके अंदर Concealed Element है, देख लीजिए ये आपका पंद्रह सौ वाट का Concealed Element है और ये इसका Thermostat है। Thermostat दोस्तों क्या करता है, कैसे वर्क करता है, इसके बारे में किसी अन्य Video में बता दूंगा, बट देख लीजिए यहाँ पर एक Thermostat है, बिल्कुल सेम वही Thermostat जो आपको यहाँ पर अपने गीजर के अंदर या फिर अपने इलेक्ट्रिकल आयरन के अंदर देखने को मिल जाता है, बिल्कुल सेम उसी टाइप का आपको यहाँ पर Thermostat देखने को मिल जाएगा। और ये है आपका यहाँ पर कनेक्टर। तो यहाँ पर आप देख लीजिए बिल्कुल सिंपल सी फिजिक्स है, दो आपके यहाँ पर इनपुट लाइन्स हैं और ये इनपुट लाइन्स एक Switch के थ्रू, Switch आपका यहाँ पर हो गया, तो इस Switch के थ्रू आपका यहाँ पर इस एलिमेंट से कनेक्ट हो जा रहे हैं। आपको मैं Switch दिखा देता हूँ। Switch को देखने के लिए आपको इस स्क्रू को हटाना पड़ेगा और साथ में दोस्तों ऊपर से आपको खोलना पड़ेगा। तो ऊपर से पहले तो इस लीड को हटा देते हैं, ये लीड हट चुकी है आपकी। और यहाँ पर आपको दो स्क्रूज देखने को मिल जाएंगे, तो ये दो स्क्रूज भी हम लोग निकाल देते हैं। तो ये मैंने इसका बाहर वाला ये प्लास्टिक हटा दिया है। तो ये है इसका Switch, तो मैं Switch को निकाल देता हूँ। तो ये है इसका Switch. अगर Switch को निकालना है तो स्क्रू को भी निकालना होगा, तो इसको निकालते ही ये जो Switch है ये आपका सेपरेट हो जाएगा। तो फिलहाल ये है Switch जो कि यहाँ पर इस्तेमाल किया जाता है। काफ़ी अच्छा यहाँ पर फीडबैक है इस Switch का, देख लीजिए। तो फिलहाल वर्किंग कुछ नहीं है। आपकी जो एसी लाइन है वो पहले तो जाती है Thermostat के ऊपर। अगर Thermostat दोस्तों अलाउ करता है, मतलब कि टेम्परेचर इस केटल का कम है, तो ऐसे केस में Thermostat जो इलेक्ट्रिसिटी है उसको पास ऑन कर देता है इन दो वायर्स के ऊपर, तो आपकी एसी मेंस इन दो वायर्स पर पहुंच जाती है। तो इसके बाद एक तो आपके यहाँ पर डायरेक्टली कनेक्ट हो जा रही है इस हीटिंग एलिमेंट के साथ, और दूसरे आप देख लीजिए इस Switch के थ्रू दूसरे एंड पर जा रही है। और इस हीटिंग एलिमेंट के जस्ट पैरेलल लगा हुआ है ये आपका नियॉन बल्ब। तो फिलहाल इस टाइप से दोस्तों आपका ये केटल वर्क करती है। जैसे आपका यहाँ पर टेम्परेचर कम है, मतलब कि Thermostat आपका यहाँ पर नॉर्मल है, तो ऐसे केस में आपकी पावर इस हीटिंग एलिमेंट के अक्रॉस चले जाती है और साथ में इस नियॉन बल्ब के अक्रॉस। तो ऐसे केस में नियॉन बल्ब भी जल जाएगा और साथ में ये हीटिंग एलिमेंट भी आपका ग्लो होना शुरू हो जाएगा। और जैसे ही आपका यहाँ पर टेम्परेचर बढ़ जाता है, मतलब कि वाटर के बॉइलिंग पॉइंट तक पहुँच जाता है, तो ऐसे केस में Thermostat यहाँ पर कट डाउन कर देता है और कट डाउन होते ही आपका ये जो हीटिंग एलिमेंट है ये आपका यहाँ पर डिस्कनेक्ट हो जाता है एसी मेन से। तो फिलहाल इस टाइप से आपका ये वर्क करता है। आइए अब इसको असेंबल कर देते हैं और इसकी वर्किंग देखते हैं। तो ये इलेक्ट्रिकल केटल अब यहाँ पर असेंबल हो चुकी है। तो ये है इसका बेस, और बेस कुछ नहीं है, एक तरह से आपका कनेक्टर ही है, कुछ नहीं है इसके अंदर, ना ही कोई इलेक्ट्रॉनिक्स है, ना ही कोई दोस्तों इसके अंदर कोई Switch है, बस एक तरह से कनेक्टिविटी देता है इस केटल की एसी मेंस के साथ। तो आइए इसको एक ऑन करके देखते हैं और थोड़ा सा पानी गर्म करते हैं। तो इस केटल की बेस को यहाँ पर मैं एसी मेन के साथ कनेक्ट करने जा रहा हूँ, कर दिया है मैंने। आइए पावर ऑन कर देते हैं। तो आइए थोड़ा सा पानी डाल देते हैं इसके अंदर। तो मैं पहले पानी डाल देता हूँ, ज़्यादा नहीं डाल रहा हूँ। तो आइए इसको रख देते हैं बेस के ऊपर और इस ढक्कन को कर देते हैं बंद। तो दोस्तों आप देख लीजिए कुछ इलेक्ट्रिकल केटल अब ऐसे है। तो ये है यहाँ पर पावर इंडिकेटिंग लैंप। तो आइए इसको ऑन करते हैं। तो आप देख सकते हैं कि जो लैंप है वो आपकी यहाँ पर ऑन हो चुकी है, मतलब कि Thermostat इस समय नॉर्मली चल रहा है। तो देखते हैं कि दोस्तों थोड़ी देर में ये आपका डिस्कनेक्ट होता है भी नहीं होता है।
तो ये आपका देख सकते हैं कि डिस्कनेक्ट हो गया। तो आप यहाँ पर देख सकते हो कि ये जो Thermostat है ये आपका यहाँ पर आराम से वर्क करता है। आप देख लीजिए अब ये ऑन नहीं हो रहा है। तो आइए थोड़ा सा और पानी डाल देते हैं इसके अंदर ताकि टेम्परेचर कुछ गिर जाए। तो मैंने यहाँ पर कुछ और पानी डाल दिया है, अब टेम्परेचर गिर गया होगा। देख लीजिए दोस्तों फिर से ये आपका ऑन हो गया है। बट करेंटली जैसे ही टेम्परेचर और राइज कर जाएगा तो फिर से ही आपका ये यहाँ पर कट डाउन कर देगा। तो दोस्तों मैंने फिर से इसको ऑन कर दिया है पानी डाल के। तो देखते हैं कि दोस्तों अब ये गिरता है या नहीं गिरता है। देख लीजिए दोस्तों ये डिस्कनेक्ट हो गया। तो फिलहाल आप सभी ने देख लिया कि ये Switch यहाँ पर वर्क करता है। अगर टेम्परेचर राइज कर जाए, बॉयल आउट हो जाए आपका पानी या जो भी आप यहाँ पर करने जा रहे हो इसके अंदर, तो फिलहाल उसके बाद ये Switch आपका अपने आप डिस्कनेक्ट हो जाएगा। तो फिलहाल आप सभी को यहाँ पर इलेक्ट्रिकल केटल कैसे वर्क करती है इसके बारे में पता ही चल गया होगा। अगर आपका फिर भी कोई डाउट बच जाता है तो आप मुझसे डायरेक्टली पूछ सकते हो कमेंट सेक्शन में जाके। तो इसी के साथ मैं आप इस Video एपिसोड को यहीं पर समाप्त करने जा रहा हूँ। आशा करता हूँ कि आप सभी को ये Video पसंद आएगा। अगर दोस्तों पसंद आए तो इस Video को लाइक करना, शेयर करना और साथ में मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके जाना। सब्सक्रिप्शन लिंक आपको यहाँ पर देखने को मिल जाएगा। नमस्कार, जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।